So guys, अगर आप लोग Vivo के phone यूस कर रहे हैं और Vivo के phone में अगर आप लोगो को Wi-Fi hotspot की problem आ रही है Wi-Fi hotspot आप लोग के Vivo के phone में काम नहीं कर रहे है तो कैसे आप लोग इस problem को fix करेंगे वो हम आप लोगो को इस वीडियो में बताएंगे वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेज़ेगा बिलका इकन को प्रेस कर लेना है तो देखें यहाँ पे जाते हैं हम अपने फोन की सेटिंग्स पे हैं और यहाँ पे आप लोग सर्च करेंगे अगर वाई फाई यहाँ पे आगे आप लोग का वाई फाई होट स्पॉट देखिए ठीक है तो इसमें अगर कोई भी दिखकत आ रही होगी तो सबसे पहले आप लोग एक छोटा सा सॉलिशन यूज़ कर सकते हैं आप लोग अपने फोन को स्फॉच आफ करके सुच अन करें काफी चांस है कि यह थरीकी से आप लोगों की प्रब्लम फिक्स हो जाएगी या फिर अगर सौट्ट्वेर में कोई प्रब्लम होगी तो आप लोग को जाना होगग अपने फोन के अब आउट फोन पे माफी चाहूंगा about phone पे नहीं आप लोग system update पे जा सकते हैं और यहां पे आप लोग अपने phone का update चेक करें और अगर कोई update available होगा तो simple आप लोग अपने phone को update करेंगे तो हो सकता है कि software में bug हो नहीं कि वो जैसे आप लोग को problem आ रही होगी तो आप लोग अपने phone को update करेंगे तो आप लोग की problem fix हो जाएगी ठीक है और यह दो जो solution है आप लोग की अगर काम नहीं करते तो last में क्या solution है आप लोग को जाना होगा अपने phone की system settings पे देन आप लोग को click करना होगा reset options पे और यहाँ पे आप लोग को एक option मिलेगा reset, wifi, mobile and bluetooth का तो आप लोग को अपने phone में यह settings को reset कर देना है जैसे ही आप लोग यह settings को reset करेंगे किसी भी गलत activity की वज़ा से wifi hotspot में problem आ रही होगी सब कुछ default हो जाएगा और आप लोगों की problem भी fix हो जाएगी इसमें आप लोग का कोई भी data delete नहींगा आप लोगों को निश्चिंत रहना है तो simple आप लोग को यह methods को use करना है definitely आप लोगों की problem fix हो जाएगी मिलते हैं next वीडियो में जै मतादी